अप्प माद वगो वग नमबर दो गाथा नमबर दो एवं विसेशतो यत्वा अप्प माद मही पंडिता अप्प मादे पमोदंती अरियानंग गोचरे रता एवं विसेशतो यत्वा एवं माने इस प्रकार से यानि ऐसे विसेशतो माने अच्छी तरह से और यत्वा माने होता है जानकर यानि जहां यह लग जाता है वहाँ इसका मतलब होता है ज्ञान यानि जानकर यानि इस प्रकार अच्छी तरह जानकर अप्प माद मही पंडिता अप्प माद मही यानि एपमाद मही एपमाद में पंडिता यानि पंडिता का मतलब है यहां जानकार जो लोग है, जिनको जानकारी होती है, उनको यहां पंडिता सब्द इस्तमाल किया गया है, किसी भी चीज़ का कोई जानकार होगा, उसको पंडिता बोला जाता है, यानि पंडित बोला जाता है, तो जो जानकार लोग होते हैं, वो अच्छी प्रिकार से जानकर देखकर इस ग्यान को प्राप्त करकर पहली लाइन बुलकुल इस पस्ट चीक है एपमाद में यानि एपमाद में जानकर यानि हम एपमादी रहें ये जानकर जो जानका लोग होते हैं वो क्या करते हैं अपमादे पमोदंती यानि एपमाद जो ह अपमादे का मतलब है जो एपरमाद है उसमें परमादित होते हैं यानि कि उसका आनंद लेते हैं उसको समझते हैं उसे जानते हैं उसे गर्ण करते हैं एपरमाद जानका परमाद प्राप्त करते हैं यानि कि जो एपरमाद है उसको जान लिया और उनको वो सुख मिल ला है प बहुत इसपष्ट है, बहुत किलियर है, अरियानंग का मतलब है, जो अरिया जिसको आर्य बोलते हैं, यानि कि आर्यों का मार्ग, अरियानंग मार्ग का मतलब है, बुद्ध का मार्ग, यानि बुद्ध की बात हैं, जो आर्य सत्की हैं, अरिय सत्की हैं, क्योंकि आर्य को पा बुद्ध चड़ते हैं, यहां गो का मतलब गाय नहीं है, यहां ऐसा नहीं कहेंगे, जैसे गाय चड़ती हैं, वो नहीं है, गो माने गाय भी होता है, और गो माने गोतम की भी बात आती है, यानि गोतम भी जो चलते हैं, उनको गोचरे बोलते हैं, बात में यह भिकों के रत रहते हैं यानि कि उसके मार्क पे चलके रत रहते हैं ऐसे व्यक्ति ऐ प्रमाद को जानकर प्रमाद यानि सुख पूर्वक रहते हैं ये इस गाथा का सिंपल सा साधरन सा मतलब है जो सामावती और मागंदिय की गाथा नमबर 2 है यानि की गाथा नमबर 22 और भी सरल अगर लोग ये जानते हुए कि एपरमाद में क्या खास बात है एपरमाद से क्या फायदा होने वाला है जो इसको अच्छी प्रिकार से जानते हैं वे लोग बुद्ध के मार्क पे चलते हुए बुद्ध की जो बात है उसको सीखते हुए एपरमाद होते हुए कर दो रहला कर दो आपक कर दो अबाइब से लाइब से जपान कि अबाइब कर दोड़ से टाल व हु हु है कि अबाइब कर दो बने पला झाल अजगो पाल आपक्ता जो कि पाल अपक्ता जो आपको आट में होगास आपक्ता जो आपकीश को पाल आपको आपकोटा कि नहीं हूँ